उतर प्रदेश परिवहन विभाग को बड़ा नुकसान हुआ है आपको बता दे कि बंथरा थानक शेत्र में स्थित स्कैनिया वरक्शोप में खड़ी तीन लगजरी बसों में संदिग्द परिस्थितियों में अचानक भीशन आग लग गई आग इतनी भयंकर थी कि तीनों बसे जल कर धाचे में तब्दील हो गई सुशना पाकर मौके पर दमकल की गाड़िया पहुँची इसके बाद आग पर काबू पाए गया एक बस की कीमत एक करोड रुपे से अधिक बताई जा रही है आपको बता दे कि बंथरा थानक शेत्र में नेशनल हाईवे 25 कानपूर रोड पर दरोगा खेडा में पेट्रोल पंप है इसी से कुछ दूरी पर उत्तरप्रदेश परिवेहन का वरक्शॉप है यहां खड़ी तीन बसों में अचानक आग लग गई आग इतनी भीशन थी कि आसपास अफरा तफरी मच गई रहगीरों की सूशना पर बंथरा थाना पुलिस मौके वर पहुंची इसके अलावा फायर ब्रिगेट को बुलाया गया जब तक दमकल वाहन मौके पर पहुंचा तब तक तीनों बसे जल कर खाक हो गई अगर आग पेट्रोल पम तक पहुंचती तो बड़ा हाथसा हो सकता था जानकारी के अनुसार ये तीनों बसे उनों बंद के रूप में चलाने के लिए मंगाई गई थी दरसल निगम प्रबंदन ने मुंबई के एक उपरेटर को 32 लगजरी बसों का संचालन करने का आदेश दिया था लेकिन बाद में प्रॉफिट को लेकर दोनों में विवाद हो गया तो ये मामला कोड तक पहुंच गया ओप्रेटर इन बसों को संचालित करने के लिए सतंबर में लखनव आया था तब ही से ये बसे कानपूर रोड पर सिर्थ वर्क्शोप में खड़ी थी कुछ तकनीकी खराबी आई थी एक बस की कीमत एक करोड रुपे से अधिक बताई जा रही है की की खराबी एक बस्ट पाराबी थी एक ही पाराबी आई जाई रही है मुझे आपके अपके बेल आइकन को व्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेयर और सब्सक्राइब करें घंने वाल